Assalam O Alikum एवरीवन, आप देख रहे हैं YouTube channel T4 Technology और मैं हूं आपके साथ ज़ुबैर असलम। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल Android application development पर मार्केट में बहुत ज़्यादा काम हो रहा है और स्टूडेंट ज़्यादा से ज़्यादा Android application development सीख रहे हैं। तो हम स्टूडेंट की हेल्प के लिए और उन लोगों की हेल्प के लिए जो Android वाकई ही सीखना चाहते हैं, तो एक Android application development tutorial series start करने जा रहे हैं। और ये सीरीज़ urdu में होगी ताकि वो लोग जो urdu बोलते हैं और urdu समझते हैं वो ज़्यादा अच्छी तरह इसको अंडरस्टैंड कर सकें और सीखने के बाद अच्छी तरह से इसको इम्प्लीमेंट भी कर सकें। Android application development शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि Android application development के लिए कौन-कौन से टूल्स इस्तेमाल होते हैं और आपने इसको किस तरह से इंस्टॉल करना है, क्योंकि इसके लिए जो टूल इस्तेमाल होता है Android Studio, इसकी इंस्टॉलेशन के दौरान कुछ ऐसे एरर्स आते हैं जो स्टूडेंट से या उनसे जो Android सीख रहे हैं रिजॉल्व नहीं होते। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इंस्टॉलेशन का प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरह से आपने इसको इंस्टॉल करना है और अगर इस दौरान कोई भी एरर आता है तो आपने किस तरह से इसको रिजॉल्व करना है। तो Android Studio जो है वो Android application development के लिए जो टूल यूज़ होगा, Android Studio system में इंस्टॉल करने से पहले आपको सिस्टम में JDK install करना पड़ेगा, क्योंकि Android बैकएंड पर Java को यूज़ कर रहा है। अगर आपने Java में काम करना है तो आपके सिस्टम में Java होनी चाहिए। इसके लिए आपको JDK का कोई भी वर्जन अपनी डिवाइस में इंस्टॉल करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको आज के इस tutorial में बताऊंगा कि आपने कहां से JDK को डाउनलोड करना है और इसके बाद आपने किस तरह से इसको अपनी डिवाइस में इंस्टॉल करना है। तो हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। यहाँ पर JD आपने गूगल में जाना है, यहाँ पर आपने टाइप करना है JDK download.
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जेडीके डाउनलोड जब हमने टाइप किया तो यहाँ पे आपको वो बहुत सारी वेबसाइट्स दिखा देगा, ये आप देख सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे आपको प्रेफर करूँगा कि आप ओरेकल की वेबसाइट को वहाँ से आप इसका लेटेस्ट वर्जन जो है उसको डाउनलोड करें। इसकी एक वजह ये है क्योंकि यहाँ पर जो भी जेडीके का न्यू वर्जन होता है वही ओरेकल ने अपलोड किया होता है। लेकिन इससे पहले कि हम जेडीके को इंस्टॉल करें, यहाँ पर एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि इसको इंस्टॉल करने से पहले आपने ये देख लेना है कि आपका जो सिस्टम का आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कितने बिट का है। तो उसको देखने के लिए आपने सबसे पहले दिस पीसी के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपने प्रॉपर्टीज़ में जाना है। तो यहाँ पे एक न्यू विंडो ओपन हो गया आपके सामने, सिस्टम टाइप। यहाँ सिस्टम टाइप में आपने देखना है कि कितने बिट का आपका जो, तो यहाँ पे आपने देखना है कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो कितने बिट का है। तो मेरा जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको ऑपरेटिंग सिस्टम 64 बिट का नज़र आ रहा है, तो मैं 64 बिट का ही इंस्टॉल करूँगा। आपने इस लिंक को ओपन कर लेना है। इस लिंक को ओपन करने के बाद आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी। तो आप ये देख सकते हैं जावा एस ई एट। तो यहाँ पे आपने जेडीके डाउनलोड क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद वो आपके सामने ये सारी जो भी लेटेस्ट होंगे या न्यू वर्जन होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। अगर आप मैक यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए आप देख सकते हैं कि ये आपके पास है, आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। जैसा कि हमने पहले देखा था कि मेरे पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम था मेरा 64 बिट का था, तो मैं अपना 64 बिट वाला ही इसको डाउनलोड करूँगा। और डाउनलोड अगर आपका 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आप 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम में इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है तो मैं इसको क्लिक करूँगा। तो इसको एक बार आपने रीड कर देना है। रीड करने के बाद आपने इसका जो लाइसेंस एग्रीमेंट है इसको चेक करके आपने डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे तो वो आपके पास डाउनलोड हो। तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपने उसको किस तरह से इंस्टॉल करना है।
ये आप देख सकते हैं मेरे पास ये डाउनलोड है। तो ये फ़ाइल का साइज़ जो है 150 फिफ्टी एम बी है। आपने इसको क्लिक करना है। देन नेक्स्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो आपको बता रहा है कि आपने जो इसको इंस्टॉल करना है वो किस जगह पे करना है। तो मेरा, मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट ही जाने दूंगा सी में। नेक्स्ट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा जावा जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। आपने इसको यहाँ पे क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ करने के बाद अब सिंपली आपने यहाँ पर करना ये है कि आपने दिस पीसी में जाना है, C drive, then program files. यहाँ पे आपने जावा के नाम से देखना है, आपको एक फ़ोल्डर शो करेगा वो, आपने उसमें चले जाना है। जे डी के के नाम से आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक और फोल्डर है, आपने डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे प्रेस कर देना है। प्रेस करने के बाद आपने इस पाथ को कॉपी कर लेना है, सिंपल कंट्रोल सी। इसको कॉपी करने के बाद आपने this PC, right click, properties, then go to advance system settings, environment variables. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक वेरिएबल में जावा होम के नाम से नज़र आ रहा है। मैं ऐसा करता हूँ क्योंकि मेरा ये इंस्टॉल्ड था पहले, तो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। आपने न्यू पे जाना है, यहाँ पे आपने टाइप करना है और जावा होम। यहाँ पे जब आपने जावा होम आपने टाइप करना है तो वो आपका जो यहाँ पर आपने जावा होम को टाइप करना है और आपके जो स्पेल हैं वो कैप्स में होने चाहिए। यहाँ वेरिएबल वैल्यूज़ में आपने क्या करना है, जो आपने पाथ वहाँ पे कॉपी किया था उसको आपने पेस्ट कर देना है। सिंपल पेस्ट करने के बाद आपने ओके कर देना है। ओके करने के बाद जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पे आपको वो जावा होम के नाम से यहाँ पे शो करा देगा वेरिएबल के अंदर। आप इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको जावा होम के नाम से यहाँ पे environment वेरिएबल नज़र आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
तो जब आप इस environment वेरिएबल को सेट करेंगे और Android Studio को इंस्टॉल करेंगे तो इसके बाद वो ऑटोमेटिक आपके JDK को डिटेक्ट करेगा और आपको कोई भी इशू नहीं होगा। आज के tutorial में इतना ही था। हम अपने नेक्स्ट tutorial में देखेंगे कि आपने Android Studio को कहाँ से डाउनलोड करना है और कैसे इसको इंस्टॉल करना है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching this video.